दोस्तों, एक है seat belt pretensioner और एक है load limiter. Seat belt तो यही होता है, लेकिन इसके साथ में pretensioner और load limiter है तो उनके क्या फंक्शन है वो देखेंगे। जैसे हमारी कार किसी से हिट होती है तो यहाँ airbag और इस बी पिलर में मौजूद pretensioner, इन दोनों को एक साथ इंडिकेट मिलता है एक्टिव होने का। तो इधर airbag खुलने का प्रोसेस शुरू होता है और इधर से ये जो pretensioner है ये हमें जकड़ने का प्रोसेस शुरू करता है। तो हमारी seat belt अगर इस तरह, हम इस तरह से हैं, इस पोजीशन में हैं या इस पोजीशन में, इस पोजीशन में हैं, तो ये इस तरह से जकड़ता हुआ चला जाता है और हमें यहाँ सीट के पास ले आता है, इस तरह से जकड़ लेता है। तो ये pretensioner का काम है कि जैसे ही कार हिट होती है तो ये पैसेंजर या ड्राइवर को इस तरह से जकड़ लेता है। अगर ये लूज भी है इस तरह से तो ये इस तरह से जकड़ लेता है। अगर हमने seat belt नहीं लगा रखी है और गाड़ी हिट होती है तो हम इस तरह से मूव करेंगे और दूसरी तरफ से जो airbag हैं खुलने का प्रोसेस शुरू हो जाता है। तो airbag पूरा खुल नहीं पाएगा और हम उससे टकरा जाएंगे। तो airbag पूरा खुला नहीं है और उसी दौरान हम टकरा गए हैं। तो airbag के खुलने की स्पीड इतनी तेज़ होती है कि उससे हम जब टकराएंगे तो हमें बहुत ज़्यादा चोट पहुंचेगी। तो इसे ऐसी कंडीशन में दोस्तों airbag हमें बचाएगा नहीं, बल्कि airbag ही हमें भयानक चोट पहुंचाएगा। हो सकता है कि इससे डेथ तक हो जाए। तो इसलिए ज़रूरी है कि seat belt हम ज़रूर लगाएं। तो दोस्तों साफ है कि airbag हमें बाद में बचाता है, पहले हमें seat belt बचाती है। तो किसी कार में airbag है तब भी seat belt ज़रूर लगाना चाहिए और airbag नहीं है तब भी seat belt लगाना चाहिए, क्योंकि seat belt ही हमें स्टीयरिंग या डैशबोर्ड से या जो भी हार्ड सरफेस है उससे सबसे पहले बचाने का काम seat belt ही करती है। दोस्तों वापस आते हैं हम pretensioner पर। pretensioner के लिए बताया था कि जैसे गाड़ी हिट होती है तो pretensioner हमें अच्छी तरह इस तरह से जकड़ लेता है और इधर airbag खुलने का प्रोसेस शुरू होता है, इधर जो pretensioner है वो एक्टिव होता है, दोनों एक साथ में काम करते हैं। तो इधर airbag खुल जाता है और इधर जो pretensioner है तब तक हमें जकड़ कर रखता है। जब airbag पूरा खुल जाता है उसके बाद में load limiter एक फंक्शन है वो काम करना शुरू करता है। अब दोस्तों भले ही pretensioner ने हमें पीछे की ओर जकड़ लिया है, लेकिन जैसे ही हिट होती है तो हम आगे की ओर मूव करने लगते हैं। इससे हमें बेल्ट से छाती पर जोरदार झटका लगता है। दोस्तों जोर से लगे झटके से हमें इंटरनल इंजरी हो सकती है। ऐसे में हमारी हेल्प करता है load limiter. Load limiter को force limiter भी कहते हैं।
load limiter भी इसी दौरान एक्टिव हो जाता है और ये seat belt को रिलीज कर देता है। उससे पहले दोस्तों airbag खुल चुका था, तो load limiter की वजह से हम एक सही तरीके से airbag पर इस तरह से लैंड हो पाते हैं। अब सवाल उठता है कि क्या सभी कारों में seat belt के साथ में pretensioner और load limiter भी होता है? तो दोस्तों इसका जवाब है नहीं। seat belt तो सभी कारों में कंपलसरी है, पर अक्सर जो टॉप वेरिएंट हैं उसमें ही seat belt के साथ में load limiter और pretensioner होते हैं। तो दोस्तों कार लेते समय ये कंफर्म कर लेना चाहिए कि seat belt के साथ में pretensioner और load limiter है या नहीं।